इवनिंग फ्रेंड्स, मैं rajesh Gupta, your IT consultant. आज बात करते हैं Marketing automation की, एन अल्टीमेट टूल। देखिए, आपकी जो मार्केटिंग है, बेसिकली फॉर एग्जांपल आपके पास एक डेटाबेस है या फिर आपके पास इंफॉर्मेशन है बहुत सारे कस्टमर्स की या लीड्स की, जिनकी आपके पास ईमेल आईडीज़ पड़ी हैं और आपके पास मोबाइल नंबर है उनके। अब होता क्या है कि आप उनको रेगुलर कुछ मेल्स, कुछ एसएमएस, कुछ कंटेंट भेजना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या करते हैं, आप एक जनरली अपने एम्प्लॉय को हायर करते हैं या जो आपका एम्प्लॉय ऑलरेडी होता है उसको आप कहते हैं कि अच्छा इतनी ईमेल आईडी को आज मेल कर देना, इनको आज एसएमएस भेज देना। फिर कल आके पूछते हैं अच्छा भेज दिया था, नहीं भेज दिया था, डाला नहीं डाला, क्या हुआ, क्या रिस्पॉन्स आया, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो अब जब इन सब कामों को आपको मैन्युअली करना पड़ता है या रोज़ पूछना पड़ता है तो उसमें एक रेगुलरिटी नहीं आती है और वो काम रेगुलर हो भी नहीं पाता है। और उसके लिए एक एम्प्लॉय बेसिकली एंगेज हो गया, आपका टाइम भी एंगेज हो गया, आपका माइंड भी एंगेज हो गया, आपके लिए एक और टास्क हो गया जिसके बारे में पूछना है। इन सब चीज़ों को आप ऑटोमेट कर सकते हो। अगर आप इन सब चीज़ों को ऑटोमेट कर देते हो तो आपकी नॉलेज के बिना आपके बिजनेस की मार्केटिंग रोज होती रहती है, हर वक्त होती रहती है, मार्केटिंग होती रहती है, होती रहती है, होती रहती है। और आप मानिए इसमें इतने अमेजिंग रिजल्ट आते हैं, क्योंकि जब आपको किसी मेल का रिप्लाई आता है या किसी एसएमएस का रिप्लाई आता है, आपको लगता है कि अरे यार मैंने तो कोई एफर्ट डाला ही नहीं था, ये कैसे हो गया। ये सब काम आप करेंगे तो आपका business slow and steady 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 धीरे धीरे करके बढ़ता है और मानिए मेरी बात, बहुत ही कम टाइम में आपके बिजनेस को बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस मिल जाती है। अब बात डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आपके कितने प्रोडक्ट्स हैं, कितनी सर्विसेज हैं, कितना आप एक दिन में ईमेल मेल्स भेजना चाह रहे हैं, कितना एसएमएस भेजना चाह रहे हैं, कितना डेटा आपके पास है। पर आपका जितना भी कस्टमर है जिसको भी आप कवर करना चाह रहे हैं, आप इजीली बिना किसी एफर्ट के कवर कर सकते हैं। बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, आप खुद इसको कर सकते हैं। और मैं इससे हमेशा बोलता हूँ, अगर आपको खुद नहीं करना है तो आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कीजिए, वो आपके लिए करके दे देगी। ये जीमेल ऑटोमेशन है, जीमेल के थ्रू आप इसको इजीली कर सकते हैं, किसी को भी सिखाना नहीं पड़ता क्योंकि सिंपल एक्सेल शीट है, आपको जस्ट डेटा एंटर करना है। आपको थोड़ा सा इसके बारे में समझाता हूँ। जैसे मैंने एक शीट बना रखी है, इस शीट में क्या है कि आपको उस कंपनी का नाम डालना है और बेसिकली उस कॉन्टैक्ट पर्सन का नाम होना चाहिए, उसका मोबाइल नंबर है, एड्रेस, सिटी, ये सब डाल सकते हैं, मैटर नहीं करता है। एक ईमेल आईडी आपको डालना है, ठीक है। अब देखिए इसमें होता क्या है कि आपने लेट से एक मेल बना ली है जो कि आपको सब कस्टमर्स को भेजनी है और एक आपने एसएमएस बना लिया है जो कि आप सब कस्टमर्स को या लीड्स को भेजना चाहते हैं। यहाँ पर मैंने तीन फॉलोअप्स बना रखे हैं, first follow up, second follow up, third follow up, first follow up, second follow up and third follow up. अब ये शीट अपने आप सुबह, फॉर एग्जांपल आपने इसको सेट कर दिया कि सुबह 9 से लेकर 10 बजे के बीच में मेल भेज दो, तो सुबह 9 से के से लेके 10 बजे के बीच में आप जितने, लेट से आपने कहा कि 1000 लोगों को मेल भेज दो, तो 1000 लोगों को ये मेल भेज देगी और 1000 को SMS चला जाएगा। अब नेक्स्ट डे सुबह 9 से 10 नेक्स्ट 1000 को, फिर नेक्स्ट डे नेक्स्ट 1000 को, इस तरह से स्लो एंड स्टडी 1000 1000 1000 लोगों को, या जितने भी आप लोग सेट करेंगे उनको मेल्स और SMS आपके जाते रहेंगे। अब आपको पता भी नहीं लगता कि कब ऑटोमेटिकली किसी का रिप्लाई आ गया। अब जब फर्स्ट फॉलोअप चला गया तो हो सकता है कि आपने एक और मेल सेट कर रखी हो, एक डिफरेंट मेल टेम्पलेट सेट कर रखा हो जिसको भी आपको भेजना है, तो वो जाना शुरू हो जाएगा। फिर थर्ड जाना शुरू हो जाएगा। जब सारे चले जाएंगे तो सब फिनिश होकर फर्स्ट दोबारा से शुरू हो जाएगा। तो कहने का मतलब है कि आपने अगर इसको एक बार सेट कर दिया तो ये टूल आपकी रोज अपने आप मार्केटिंग कर रहा है, रेगुलर मार्केटिंग कर रहा है। अब आप कहेंगे कि ऐसे तो बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं, मेल चिम्प है, वो है, लेकिन उनकी अपनी अपनी प्रॉब्लम्स हैं। सब्सक्रिप्शन में एक स्पेसिफिक टारगेट रहता है, एक कॉस्ट एसोसिएटेड है, इसके साथ ना ही कोई कॉस्ट एसोसिएटेड है, आपकी पर्सनल ईमेल आईडी से जाता है। और एक अच्छी चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर आप मेल मर्ज समझते हैं तो ये जितनी भी मेल्स हैं, जितनी भी SMS हैं, ये बहुत पर्सनल लेवल पर जाएंगे। पर्सनल मतलब उसके बिल्कुल उसके नाम से जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आप कहोगे हाय राजेश, तो इससे क्या होता है, इसके पर्सनल टच जाता है उस मेल के अंदर, उसको लगता है कि मुझे ही बोला गया है, इसके रिप्लाई रेट ज़्यादा बढ़ जाते हैं और इसका बहुत सारे आपको फ़ायदे होते हैं। अब आप जितने भी जीमेल आईडीज़ पे इसको इम्प्लीमेंट करना चाहें कर सकते हैं। अच्छी बात क्या है इसके अंदर कि अब जैसे अगर किसी एम्प्लॉय ने आपका नया डेटा इसके अंदर ऐड करना है तो आप इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं ताकि उस एम्प्लॉय को सारा डेटा ना दिखे, जितना उसको ऐड करना है वो इतना एडिशन। फॉर एग्जांपल आपके रोज लीड्स आ रही हैं, रोज कस्टमर्स आ रहे हैं, तो आप उसको फॉर्म के थ्रू ऐड कराइए। फॉर्म के थ्रू ऐड करेगा तो ऑटोमेटिकली शीट के ऊपर आ जाएगा। और यहाँ पर जैसे मैंने आपको कहा कि जीमेल आईडी से आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं और आप जी स्वीट आईडी के थ्रू भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो जी स्वीट की आप आईडी खरीद सकते हैं, वो करीबन 200-210 रुपये पर मंथ के हिसाब से एक ईमेल आईडी आती है। उसमें I think 2000 mails का एक वो टारगेट रहता है मैक्सिमम। इवन SMS तो आप अनलिमिटेड कर सकते हैं, जितना मर्जी आप चाहें। कि आपको एक SMS provider चाहिए जो आप इसके साथ कनेक्ट करें और SMS का जो भी एक प्राइस होता है 12 पैसे 15 पैसे, उसके हिसाब से आप इसको कर सकते हैं। पर इस छोटे से टूल को आपको एक बार लगा लीजिए, कोई कॉस्ट नहीं है, वंस डन, कोई कॉस्ट नहीं है और आपकी ऑटोमेटिक मार्केटिंग होती रहती है। 2 एम्प्लॉय का आप खर्चा बचाते हैं। तो आप ये लगाइए कि इसको एक बार इंप्लीमेंट करने के बाद मिनिमम आप एवरी मंथ 15 से 20 हज़ार रुपये बचा रहे हैं और सिर्फ बचा ही नहीं रहे हैं, अपने बिजनेस की ग्रोथ भी कर रहे हैं बहुत अच्छे लेवल तक। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.